गुड बॉलिंग स्टुडेंट विशे विज्वियान कफ्षा सात्वी पाट 10 और पाट का नाम है जीवों में श्वसन यानि कि श्वसन का अर्थ होता है सास लेगा जीव के से सास लेते हैं मनिश्य के सास लेते हैं इस काट में इस सब का इन सबी चीजों का वर्णन है तो आ 114 पेश नंबर निकाल लीजिए तो आप इस लिसन को एक बार जरूर पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें श्वसन के बारे में सास के बारे में क्या है अब मैं थोड़ा सा आपको इसके डिटल समझा देती हूं जीवों मतलब आप ही देखा होगा कि हम जाते हैं हम रनिंग करते दोड़ते हैं तो अगर हम तेजी से दोड़कर जाएंगे तो हमारे सास के हो जाएगी फुल जाएगी यानिकि बहुत ज़गा मतलब अगर आजिक तेज चलेंगे तो हमारे दढकाने वह तेज हो जाती है ऐसा क्यों होता है एसा इसलिए होता है कि करने हम लगा तरब कह लाती है तो यह स्वास के बारे में मैं पर बता थेनी की यह मनुष्य की बत होती है हम सास किससे लेते हम सास के दवारा लेते ढें ले किसमी लेते हुस् achte लागम जीव कैरें मंधल रहते हैं अगर हम पाली में जाधा चे लेंगे पाली स्पाड़ समय में स्ऩटाब नागम करें और опять पाली में तो नहीं आहें मादा रहते हैं च्रैंतर पाली नहीं रहते हम नागे आइसोड़ किliche पानी में रह सकते हें कि आपकर मर जाएंगे यहां डीकन participants दैखा यही कि मछली पानी में रहती है और उसको सांस भंग उसको जिवन जो हें पानी के अंदर क्यों होता है एसा इसलिए होता है और फिस दोष्च को अब पानी के दवारा सांस लेती हैं बिरफी बश्राइसr सब्सक्राइब चृते हैं, नहीं को चूल है HOLOM जिससे कि ज़न जो होते प्रदूशित निकलते होते किसी अन्यिक्तिक पर उस पर भिमार बाश्री सोर्ग्रूक की आवशकता होती है जैनकी सास लने के आवशकता का होती आप जानते ही कि वायू में आक्सिजन होती है फिर हम आक्सिजन लेते हैं और फिर हम उसके द्वारा सास छोड़ते हैं वायू का शरीर से बहां निकालते हैं इस वायू में सास द्वारा अंदर ली गई वायू की तुल्ला में जो कारबन डाय अकसाइड है की मात्रा अधिक ह सबसे ज्यादा आधा होती है कि अच्छी होती है हम वायूर की सास द्वारा अंदर लेती है उसमें उपशेज़न शारिर सभी भागों में और अंततहा प्रतिक कोशिकां में ले जाती है कोशिका में या uncool के विखंडन के उरगण नहीं 한मुकते होती कोशिका और न growth इन कोशी की की शुवसन इसे हुम कोशी की सुवसन चाहिए . तो बच्चों आपने देखा कि सास की वारे महीं ढहना विसके चीज़ हैं यहां जीव सास कैसे लते हैं मचली सास कैसे रती है , मनुश्य सास कैसे लता है मैंने आपको इसके अंदर बता दिया है सास की बिना हम जीवित नहीं रह सकते हैं मतलब सास जो होती है अगर हम जिसकी हमें क्या जरूत पड़ती है जिसे मिट्टी, जल, वायू की जितनी आउशक पर इतनी हमें सास देन के वायू होगी तो हम सास ले सकते हैं खायो नहीं ले सकते हैं मैंने अपको अलग अलग तरीकिसा अलग अलग जिवित तो कैसे सास की जगो दे बैफको अब आप इस बिलेज़ाज़ को आपको समझ में आ जाएंगी कि मैंने आपको दे नहीं आप इस डिटेल आप भूक में से ले लेज़एगा और बैकी इसके question answer जो भी कुछ है मैं आपको send कर दोंगे तो आपको अपना काम पुरा कर लेजिए ओके बाई थेंक्स